सो जोस्तों आज तक हम लोगों ने बात की है कि लिंक कैसे लगाते हैं इंस्टाग्राम पे, कैसे इंस्टाग्राम पे मार्केडिंग करते हैं, कैसे content find करते हैं Instagram के लिए कैसे viral content find करते हैं आज का जो topic है वो तुरहा different है because आज हम लोगों बात करने वाले हैं the system of making $100 per day on Instagram, so system of making $100 per day on Instagram, क्या यह चीज है मैं आपको बताऊंगा कि इस link को डालने के बाद, मतलब यह link के हाँ डालने के बाद, अंदर क्या चीज है आपको करनी होती है, तब जा कि आपकी selling आती है और आप $100 या उससे कई ज़्यादा या उससे कम आप earn कर सकते हैं Instagram से, तो वह से system कैसे build होता है, क्या systems होते हैं, कैसे sell होते हैं, उस चीज की हम बात करने वाले हैं, इस वीडियो में, so make sure कि आप इस वीडियो को like कर दें, ताकि आपके एक like से मुझे motivation मिल जाए, और अगर आप channel पे new है, तो channel को subscribe करके वो जो bell क icon है, उसको please दबा दो, ताकि आप तक notification पहुंचे next video की, and guys please, please like करके जाना, क्योंकि एक आपका like मुझे बहुत जादा motivate करता है, and अगर आपका कोई भी question नहीं, तो आप नीचे comment मुझे से पूछ सकते हैं, और आपके लिए video बहुत ही जल्दू topic पे लाने की मैं कोशिश कर the world and you are watching as usual online money, so guys हम लोग बात करने वाले the system of making $100 per day on Instagram, so guys सबसे पहले मैं आपको बताया है कि यह link कैसे set करते हैं, कैसे bio set करते हैं, कैसे content find करते हैं, I think 80 to 70 to 80% चीजें हम लोगों ने पहले ही बात कर रखी Instagram के बारे में, but आज इस link के पीछे की कहानी, इस link के पीछे का system मैं को बताता हूं, जो link हम लोग लगाते हैं, जिसमें हम लोग पूरा traffic भेजते हैं, उसके बाद क्या होता है, तो guys सबसे पहले आपका होता है profile as you know, यह profile जो पूरा traffic के लिए बना है, ठेक है, मतलब traffic को attract करने के लिए वाब जितने भी Facebook, sorry, जितने भी आप Instagram profile यूज कर रहे है उन सबका जो यह front चीज़ है that is called profile और यह क्या करता है, यह करता है traffic attract, ठेक है, बस traffic attract करना ही इसका काम है basically, ठेक है, और यहां होती है आपके link as you know, यहां आप लगाते हैं अपना link, right, and उसके बाद, इस चीज़ के बाद, पीछे बहुत सारा काम होता है, कि क्या, कैसे, कब त पारे में बताया था, I hope कि आपने देखा होगा, अगर नहीं देखा है, तो चैनल पे video section में जाके देखो, एक से दो दिन की पहले की video है, जहां मैंने बताया है, कि three linking क्या होती है, जिसमें बहुत सारा link एक ही page पे जाता है, right, उसमें क्या होता है, आपके customer को option मिल जाता है, और उसको जो चीज़ पंसंद आता है, वो उसमें उसको buy कर लेता है, ठेक है, मतलब chance यहीं रहता है, कि 95 to 96 या 98 बुल, जितने customer आते हैं, वो convert होते हैं, और आपकी किसी ना किसी एक offer तक जाते हैं, तो यह बहुत साथा best है, और अच्छा trick रहता है, अगर आपने नहीं दे देखें, so guys, अब जैसे ही बंदा इस पर click करता है, तो वो इस चीज़ पर आता है, then वो एक offer select करता है, चाहिए वो कुछ भी हो, आप माल लो, आपने डाला है, health related offer, तो health related offer select करता है, at उसके lending page पर जाता है, तो guys, यहाँ सबसे बड़ा एक काम आता है, कि आप जो भी offer को pick कर है, चाहिए वो health से, well से, relationship से, किस से भी related हो, तो उसके लिए आपको एक बहुत अच्छी lending page सबसे पहले बनानी पड़ती है, तो सबसे पहला सबसे बड़ा काम होता है, lending page बनाना किसी भी offer के लिए, जब आपका customer यहाँ से click करके, यहाँ पर आता है, तो यह जो चीज़ है, make sure कि आपका lending page बहुत अपीलिंग होना चाहिए, जैसा कि मैंने पहले भी बताया है, hook, story and offer, ऐसा appealing lending page आपता होना चाहिए, अगर आपको नहीं पता hook, story and offer के बारे में, तो मैंने बहुत बार बता रखा है कि lending page बनाते कैसे हैं, और videos हमारी channel पे अवाले वाल है, make sure कि आप उस video को जरूर देखें, then आपको इसके बाद यहाँ पर आपको एक email opt-in put करना पड़ता है, email opt-in का मतलब होता है, वो form जहाँ पर आपका customer email submit करता है, right, email submit, अब यह जरूरी क्यों है, मैं बता दूँ सबसे पहले, जरूरी इसलिए है guys, क्योंकि देखो, बहुत सारे लोग आते हैं सिर्फ offer check करते हैं and चले जाते हैं, तो उनको retarget कैसे किया जाए, retarget करने के लिए हमारे पास उनका address या contact कुछ तो होना चाहिए, okay, so यह जो form है वो यही काम करता है, कि उनका एक contact हमारे पास छोड़ जाता है as a form of email, then हम क्या करते है, हम उससे बार बार retarget करके उसको recall करते हैं, भाई आओ और देखो तुमारे लिए हमने कुछ offer रखा है, अगर अच्छा लगा तो ले लो, like that, okay, so हम बार-बार इससे retarget and recall करते हैं, just यही इसका fund होता है, that is called email opt-in submission, okay, so यह लगाना बहुत ज़रूरी होता है, इसके लगाने के अलग-अलग places होते हैं, कोई pop खुल जाएगा, and एक चीज़ और होती है, जैसे कि कोई सुरू में ही लगा देता है, email submit form, तो वहाँ पर आपको email submit करना पड़ता है, और कोई यह पूरा lending page को देखने के बाद, जब next पर आप जाते हो, तो वहाँ पर कोई opt लगा देता है, like that, जब मैंने अभी आपको यहा इसका जो email है, इसका जो data है, वह आपके autoresponder में चला जाता है, यह है आपका autoresponder, अब guys देखो, दो चीज़े होती है, पर एक तो यह बंदा जो है, यह आपके main sales page पे जाएगा, मतलब जहां से आपने product है, वहाँ से जाकि यह तो यह direct sold हो जाएगा, खरीद लेगा इतने हैं, like that, okay, so, अब यहाँ पर एक चीज़ आता है, that is called, email submission, और chatbot, आजकल chatbot भी market में आ गया है, तो यह भी बहुत main मुद्दा हो गया है, ठीक है, कि chatbot का भी आप यूज़ कर सकते हो, अच्छा का सा market करने के लिए, मैं basically दोनों चीज़ करता हूँ, डेपन करता है, आ customer में, आपका paid customer, अगर यह नहीं खरीदा, तो अब आप क्या करते हो, आप अपने जो आपका autoresponder है, यहाँ से इसको बार-बार email करते हो, first email, introduce yourself and recall, कि आप यहाँ पर आये थे, आपने यह खरीदा, and like that, things कि नहीं खरीदा, खरीदा, आपने देखा, offer जो भी उसने किया, व उसको email करते हो, वो करते हो, कि offer क्या है, भाई, नया offer क्या है, ठीक है, अब वो देखता है, तो ठीक है, नहीं देखता है, तो वो भी ठीक है, then आप उसको valuable emails and content send करने लगते हो, कि यह होता है, वो होता है, like that, knowledge share करने लगते हो, मैं basically बोलना चाहता हूँ, and then उसके बाद, फ कि यह हो रहा है, भाई, वो हो रहा है, यह देख लो, भाई, वो देख लो, भाई, मतला आप दिखाते हो, recall करते हो, relationship बनाते हो, like that thing, trust build करते हो, then जाके एक final email होती है, कि आपका product जो है, वो sold हो जाता है, most of cases में sold हो जाता है, because जो customer रहता है, वो पूरा attract रहता है, वो आपक product लिए interested रहता है, तब ही वो आपके sales opt-in page तक आता है, वरना वो यहां से ही वापस चले जाता है, वो यहां तक आता है, मतलब वो interested रहता है, और most of cases में sold हो ही जाता है product, ठीक है, तो सबसे पहली चीज़ यह होती है, दूसरी चीज़ होता है, chatbot आपका, जो भी बंदा यहा होता है messenger में, और messenger कहा होता है, messenger होता है facebook में, तो अब क्या होता है guys, यहां पर facebook में आपको एक चीज़ यह मिल जाती है, कि आप अपने posting and content से चरीए, जो facebook page पे आप content डालो हो, जो posting जालो हो, उससे बार-बार उसको recall कर सकते हो, ठेक है, उससे बार-बार उसको आप recall कर सकते हो, प्लस आप email से तो करी सकते हो, बट अगर आप वो, सिधे chatbot यूज़ करते हो, और वो आप इसे chatbot में जाता है, तो आप अपने facebook post से, facebook comment से, आप उसको recall कर सकते हो, प्लस facebook ad से आप उसको recall कर सकते हो, प्लस आप messenger में तो उससे auto messages दे के बार-बार उसको recall करी रहे हो, तो facebook में एक चीज़ आ जाती है, that is called कि आपने content की जरिए, अच्छे से उसको introduce कर सकते हो, अपने आ and message सब कुछ कर सकते हो, okay, and वो क्या होता है, थोड़ा friendly होता है, because आपको पता है कि social media पे लोग थोड़ा socially behave करते हैं, like that things, तो वो जो चीज़े हैं, वो आपको थोड़ा मदद करती है, जल्दी customer को attack करने में, तो ये दो चीज़े होती है, chatbot and messenger, आप जोनों में से, sorry, chatbot, messenger औ email opt-in, आप दोनों में से, जो चाहो, वो use कर सकते हो, जिसमें आपको ज़्यादा comfortable feel हो, और लगी कि हाँ, ये marketing मिले लिए easy है, तो दोनों ये एक तरह से, काफी अच्छी-कासी marketing है, और guys, आज मैंने आपको जो बताया है, वो ये है कि इस link को click करने के बाद, कितनी सारी defense बनाना है, कैसे chatbot लगाना है, कैसे email opt-in लगाना है, कैसे लोगों से बात करना है, कैसे लोगों से trust build करना है, और कैसे उनको sold करना है, तो ये बहुत सारी चीज़े होती है, email opt-in के बाद, तो मैं आप कहूंगा, suggest करूंगा कि आप इन चीज़ों पे भी बहुत ज़्यान द उनको थोड़ा सा trust issue होता है, जिस चीज़ को आपको build करना पड़ता है, email optimia, messenger bots के जरिये, then वो sale होता है, तो make sure कि आप इन चीज़ों पर जरूर काम करो, कैसी लगी है, वीडियो comment में जरूर बताना, एक comment आपको जरूर appreciate करेगा मुझे, so please comment जरूर करना, इस वीडियो को like जर group, see you next time, bye bye, jahin.